इंटर्नेशनल समुदाई की चतावनियों को नजरन्दास करें इस कदम को अशान्ती के डर से अब तक रुके हुए थे तक ब çलो रुके हुए रखिसे अशैस्तर divine रreिया लतावनियों के चाहि थे के लिसे उतावनियों के अशब करें युके of action to be in the best interests of the United States of America and the pursuit of peace between Israel and the Palestinians. This is a long overdue step to advance the peace process and to work towards a lasting agreement. Israel is a sovereign nation with the right like every other sovereign nation to determine its own. Trump ने इसे शान्ती के लिए उठाया गया कदम बताया है जो वर्शों से रुका हुआ था. इसके साथ ही डोनाल टरंप ने विदेश मंतराले को युएस दूतावास को तेल अभीव से यरुशलम शिफ्ट करने की निर्देश दिये हैं. असल में 1995 में अमेरिकी कॉंग्रस ने एक प्रिस्ताव पास किया गया था जिसमें दूतावास को यरुशलम में शिफ्ट करने की बात कही गई थी. अलाके बाद में जो भी राष्टपती सत्ता में आए उन्होंने यधास्तिती बनाये रखी और इस प्रिस्ताव पर अमल नहीं किया. बता दे कि इसराइल पूरे यरुशलम शहर को अपनी राजधानी बताता है जबकि फिलिस्तीनी पूरवी यरुशलम को अपनी भावी राजधानी बताते हैं. दरसल इस इलाके को इसराइल ने 1966 में अपनी कब्जी मिलिया था इसराइल फिलिस्तीन विवाद की जड़ेक इलाका ही है इस इलाके में यहूदी, मुस्लिफ और इसाई तीनों धर्म की पवित्र स्थल है यहां अस्तिती टेंपल माउंच जहां यहूदीयों का सबसे पवित्र स्थल है वही अलाकसा मस्जित को मुसल्मान विहत पाक मानते हैं इसके अलावा कुछ इसाईयों की माननेता है यरुशलम में ही इसा मसी को फूली पर चड़ाया गया था यहां अस्तित सपुखर चर्च को इसाई बहुत ही पवित्र मानते हैं न्यूज एक्सप्रेस की रिपोर्ट